Hello everyone, welcome back to this channel Padhaku Log. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं bill discounting के बारे में। कुछ लोग इसे discounting of bill या फिर discounting of bill of exchange भी बोलते हैं। तो आज हम बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल से समझते हैं इसका प्रॉपर मीनिंग। चलिए इमेजिन कीजिए, ये एक इंसान था जिसका नाम था मोहन और ये दूसरा इंसान था जिसका नाम था सोहन। तो सोहन और मोहन ने सोचा कि चलो कुछ बिजनेस ट्रांजैक्शन करते हैं। सोहन ने मोहन से खरीदे कुछ गुड्स, मतलब कुछ रॉ मटेरियल्स खरीदे जिन्हें आगे प्रोसेस करके वो बेचने वाला था। मोहन ने भी दे दिए सोहन को गुड्स, लेकिन सोहन ने बोला कि मोहन मेरे पास ना अभी पैसे नहीं हैं, मैं इन रॉ मटेरियल से फिनिश प्रोडक्ट्स बनाऊंगा, उन्हें बेचूंगा और उसके बाद तुझे पेमेंट दूंगा। मोहन ने बोला कोई बात नहीं यार, तेरे साथ तो मुझे लंबा बिजनेस करना है तो इतना चल जाएगा मुझे। तू एक काम कर, मैं एक bill of exchange बना के देता हूं तुझे, तो उसे साइन कर दे। सोहन ने बोला कोई दिक्कत नहीं है, भिजवा दे bill of exchange, मैं साइन कर दूंगा। उस bill of exchange पे लिखा हुआ था कि चार महीने बाद, चार महीने बाद सोहन मोहन को करेगा पेमेंट, कितने की? दो लाख रुपए की, जो कि उसने गुड्स खरीदे थे मोहन से। सोहन ने वो bill of exchange पढ़ा, साइन किए और वापस लौटा दिए मोहन को। अब हुआ क्या कि चार महीने तो मोहन वेट कर सकता था, लेकिन अचानक से मोहन की बहन के लिए आ गया एक रिश्ता और चट मगनी पट ब्याह वाला सिस्टम था, तो एक हफ्ते के अंदर अंदर करनी थी उसकी बहन की शादी। मोहन ने सोचा अब तो बहुत सारा पैसा लगेगा यार, मेरे को तो मतलब सोहन से पैसे मांगने पड़ेंगे। मोहन गया सोहन के पास कि भैया तू अब तो पैसे दे दे यार मुझे दो लाख रुपए, क्योंकि मेरी तो बहन की शादी हो रही है। सोहन ने बोला यार मैंने तो तुझे पहले ही अपनी सिचुएशन बताई थी, ये तो नहीं हो पाएगा। मोहन निराश हो गया, उसको लगा यार अब क्या करूं, मतलब अब पैसे कहाँ से लाऊं। तो सोहन ने बोला कि तूने कभी bill discounting के बारे में नहीं सुना? मोहन ने बोला नहीं यार ये क्या होता है। सोहन ने फिर bill discounting की पूरी कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन करते हुए बताया कि तुम्हें कुछ नहीं करना, तुम्हें जाना है एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या फिर बैंक के पास। उस बैंक के पास तुम ये bill of exchange जो तुमने मुझसे साइन करवाया है ना, ये दे देना। वो क्या करेगा, वो तुम्हें पेमेंट इमीडिएटली कर देगा, मतलब आज की आज हाथों हाथ पेमेंट मिल जाएगी तुम्हें।
मोहन ने बोला, अच्छा बैंक वाले इतने दयालु कब से हो गए? तो सोहन ने बताया कि ये वो दया भावना से नहीं करते, बिजनेस पर्पस से करते हैं। कैसे, अभी समझाती हूँ। मोहन सोहन के कहने पे चला गया बैंक में और bill of exchange सबमिट कर दिया उसने। बैंक ने बोला अभी देते हैं आपको पैसे। जब मोहन ने पैसे काउंट किए तो उसमें पैसे निकले 1,98,000। मोहन ने बोला सर इसमें 2000 रुपए कम है। बैंक वालों ने बोला सर अगर सब आपको दे देंगे तो हमारी कमाई कहाँ से होगी। अब आई आपको बात समझ। बैंक यहाँ पे बिल की डिस्काउंटिंग करके कोई नेक काम नहीं कर रहा है, वो कर रहा है बिजनेस। डिस्काउंटिंग का मतलब ये है यहाँ पे कि जो 2 लाख रुपए आपको 4 महीने बाद मिलने वाले थे वो बैंक ने आपको अभी दे दिए हैं, लेकिन उसमें काट लिया है अपना कमीशन। अब आप सोच रहे होंगे कि बैंक ऐसे पैसे क्यों देगा, उसको पैसे कहाँ से मिलेंगे? तो बैंक को 4 महीने बाद पैसे मिल जाएंगे सोहन से। बैंक वो bill of exchange जो कि मोहन ने सबमिट किया था बैंक के पास, वो लेके जाएंगे सोहन के पास। इसे बोलेंगे कि सर देखिए मोहन वाला bill of exchange है, आपने लिखा है इसमें आपको पेमेंट करनी थी 4 महीने बाद, 4 महीने कंप्लीट हो गए हैं, हमें 2 लाख रुपए दे दीजिए। सोहन फट से पैसे निकालेगा और बैंक वालों को दे देगा। यहाँ पे जो 2 लाख रुपए बैंक ने लिए सोहन से और मोहन को दिए 1,98,000, इनके बीच का जो डिफरेंस है वही है बैंक की कमाई। और बैंक क्योंकि डिस्काउंटेड रेट दे रहा है मोहन को, प्रॉपर पूरा अमाउंट नहीं दे रहा, इसलिए इस कॉन्सेप्ट को बोला जाता है bill discounting या फिर discounting of bill. Layman's language में समझाऊं तो जिस bill of exchange का पेमेंट आपको 4 महीने बाद मिलने वाला था वो आपको अभी मिल गया है, लेकिन थोड़ा सा कम अमाउंट मिला है जितना एक्चुअल अमाउंट बनता था उससे, क्योंकि बीच का पोर्शन बैंक ने अपने पास रख लिया है एज कमीशन। ये कैलकुलेट कैसे किया जाता है, कि कितना पोर्शन बैंक अपने पास रखेगा, वो मैं आपको एक डिटेल्ड वीडियो में बताऊंगी, बट फिलहाल bill discounting की कॉन्सेप्ट यही है। यहाँ पढ़ लेते हैं हम। It says the term bill discounting refers to receiving the amount of the bill or the invoice by exchanging the same at a preferred or partner lender of the beneficiary of the invoice but does not at full amount of the invoice. मतलब इनवॉइस का पूरा पैसा जो आपको फ्यूचर में मिलने वाला था अभी मिल जाएगा, लेकिन पूरा अमाउंट नहीं मिलेगा, थोड़ा बहुत कट पिट के मिलेगा। Bank charge a percentage of fees for such benefit, which essentially means that the bill is discounted at a particular rate. Bank अपना फीस चार्ज करता है जिसको हम डिस्काउंटिंग बोलते हैं इस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट में।
The banks or lenders earn a percentage of fees for such service provided to the beneficiary, and the beneficiary receives the dues of the bill immediately without having to wait till the end of the credit period. मतलब आपको क्रेडिट पीरियड का एंड का वेट करना नहीं पड़ता। जो चार महीने सोहन ने बोले थे आपको वो चार महीने का वेट नहीं करना पड़ेगा। ये चार महीने by the way credit period कहलाया जाएगा, ठीक है। तो इतना आपको वेट नहीं करना पड़ेगा, आपको उसी टाइम पैसे मिल जाएंगे। The invoices discounted under this practice are known as bill of exchange. जो इनवॉइस को डिस्काउंट किया जाता है उन्हें जनरली bill of exchange बोला जाता है। That's it. I hope आपको bill discounting कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से समझ में आई है। अगर कोई भी डाउट है आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। विद that हमने बहुत सारे Commerce के ऐसे टर्म्स का मीनिंग एक्सप्लेन किया है बहुत ही सिंप्लीफाइड वे में, जिसको हमने एक Playlist में डाला है, that is Sankshipt Gyaan के नाम से। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके उस Playlist को चेक कर सकते हैं और अगर आपके कोई डाउट्स हैं उन पर्टिकुलर चीज़ों में तो पूछ भी सकते हैं। That's it. Thank you so much for watching this video. Do like and subscribe the channel.